हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Jitendra M R study पर। दोस्तों, मैं हूं Jitendra M R Yadav. आज हम लोग प्रतिशत यानी Persentage का पार्ट ग्यारह देखेंगे। अगर आप पार्ट दस तक नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से आप जाकर देख सकते हैं। तो आइए तो आज हम लोग कुछ क्वेश्चन करते हैं। देखिए तो किसी खिलौने पर तीस प्रतिशत छूट देने पर इसका दाम तीस रुपये कम हो जाता है, तो खिलौने का नया मूल्य क्या है? जैसे मान लीजिए तीस प्रतिशत का छूट दिया जा रहा है, देखिए तो खिलौना पर तीस प्रतिशत का छूट दिया जा रहा है, तीस प्रतिशत छूट, प्रतिशत में तीस प्रतिशत छूट मिल रहा है, और दाम में देखिए तो रियल मान तीस रुपया छूट है, प्रतिशत में तीस और रियल मान तीस दिया हुआ है छूट। अगर एक प्रतिशत का मान निकालते हैं तो देखिए तो एक प्रतिशत तीस और बट्टा में आ जाएगा तीस, तीस से तीस कट जाता है यानी एक, एक प्रतिशत का मान एक आ गया। तो प्रश्न में कहा गया तीस प्रतिशत देखिए तो छूट हो गया। कोई भी चीज अपने आप में सौ प्रतिशत, कोई भी अपन कोई भी चीज अपने आप में सौ प्रतिशत जिसमें से तीस प्रतिशत छूट है, तीस प्रतिशत छूट दिया जा रहा है, तो सौ प्रतिशत में से तीस प्रतिशत अगर घटाते हैं तो सत्तर प्रतिशत हो जाएगा। यानी सत्तर प्रतिशत का मान निकालना है तो सत्तर प्रतिशत का अगर मान निकालते हैं तो देखिए तो सत्तर और गुना एक प्रतिशत का मान एक, तो यानी सत्तर प्रतिशत का मान निकालते हैं तो सत्तर गुना एक डेट इज सत्तर रुपया हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो एक्स तथा वाई के वेतन का योग दो हजार रुपया है। एक्स अपने वेतन का पंचानवे प्रतिशत तथा वाई अपने वेतन का पचासी प्रतिशत खर्च करता है। यदि उनकी बचत समान है तो वाई का वेतन क्या है? हुआ कि एक्स तथा वाई के वेतन का योग तो दिया हुआ है दो हजार। एक्स अपने वेतन का पंचानवे प्रतिशत क्या करता है, खर्च कर देता है, पंचानवे प्रतिशत खर्च करता है तो बचाता है कितना है? तो कोई भी चीज अपने आप में सौ प्रतिशत, सौ प्रतिशत में से पंचानवे प्रतिशत को घटा देंगे तो पांच प्रतिशत। देखिए तो एक्स यानी एक्स अपने वेतन का पंचानवे प्रतिशत खर्च करता है तो बचाता कितना है, तो पांच प्रतिशत। देखिए तो पांच प्रतिशत लिख लिए हैं। उसके बाद कहता है कि वाई अपने वेतन का पचासी प्रतिशत खर्च करता है, तो वाई अपने वेतन का पचासी प्रतिशत खर्च करता है तो बचाता कितना है? तो सौ में से पचासी घटा देंगे तो पंद्रह प्रतिशत। देखिए तो प्रतिशत से प्रतिशत कट जाएगा, पांच एकम पांच और पांच तिया पंद्रह। जब बराबर है, जब दोनों बराबर है आपस में तो सामने सामने कट जाएगा। अब बराबर क्यों किए हैं? चूंकि यदि उनकी बचत समान है तो ये बचत दिया हुआ है, एक्स का पांच प्रतिशत बचता है और वाई का पंद्रह प्रतिशत बचता है, जिस वाई प्रतिशत से प्रतिशत कट गया, पांच एकम पांच, पांच तिया पंद्रह। देखिए तो एक्स वाई इधर गुना में है तो बराबर की साइड आएगा तो भाग में हो जाएगा, और यहाँ तीन है तो तीन, नहीं कुछ तो नीचे एक या एक इधर गुना में तो बराबर की साइड गया तो भाग में। अब आपको क्या करना है, जैसे इसको देखिए तो एक्स बटा को अनुपात भी लिख सकते हैं, बटा को अनुपात वाई। देखिए तो x का मान तीन तो तीन लिखेंगे और y का मान एक। अभी दोनों को अनुपात में योग करते हैं तो देखिए तो अनुपात में योग हो जाता है चार, लेकिन रियल मान दिया हुआ है दो हजार, अनुपात में चार जोड़ते हैं तो चार होता है, लेकिन प्रश्न में कहा गया है दोनों का योग दो हजार, तो एक अनुपात का अगर मान निकालते हैं तो देखिए तो दो हजार बटा चार, चार से अगर दो हजार में भाग देंगे तो पाँच सौ हो जाएगा, यानी कि एक अनुपात का मान पाँच सौ। तो प्रश्न में कहा गया है वाई का वेतन क्या है, वाई का मान देखिए तो अनुपात में एक है, एक अनुपात का मान पाँच सौ, तो यहाँ भी एक के अनुपात के निकालना है तो पाँच सौ को एक से गुना करेंगे तो डेट इज पाँच सौ रुपया हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो जोसेफ की आय को 10 प्रतिशत कम किया गया है, यदि उसकी आय को उसके पूर्व स्तर पर लाया जाए तो उसमें कितने प्रतिशत की वृद्धि अनिवार्य होगी। देखिए तो 10 प्रतिशत को कम कर दिया गया है। ऐसा क्वेश्चन पिछले पार्ट में भी हो चुका है, फिर से देखते हैं। देखिए तो 10 प्रतिशत कम किया है, जितना कम हो जितना कमी हो उसे ऊपर लिखेंगे और जितना कम हुआ है एक सौ में से कम करके नीचे लिखेंगे। देखिए तो एक सौ में से अगर 10 को घटाते हैं तो यहाँ नब्बे हो जाएगा, यानी 10 प्रतिशत कम है तो 10 को ऊपर लिखेंगे और जितना कम है तो एक सौ में से घटा कर लिखेंगे, तो एक सौ में से अगर 10 को घटाएंगे तो नब्बे हो जाएगा और प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुना करते हैं। देखिए तो एक जीरो से एक जीरो कट गया। अब आपको क्या करना है, यहाँ एक सौ है तो एक सौ अब बटा में नौ, नौ से अगर एक सौ में भाग देंगे तो ये आ जाएगा ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ प्रतिशत, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो दो संख्याओं का योगफल चार हज़ार है। एक संख्या का दस प्रतिशत दूसरी संख्या के छह पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत के बराबर है तो संख्याओं का अंतरफल होगा। देखिए तो सबसे पहले दो संख्या है और जिसका योगफल चार हज़ार है। एक कहता है कि एक संख्या का दस प्रतिशत, देखिए तो एक संख्या, यहाँ देखिए तो एक संख्या का दस प्रतिशत तो यहाँ लिखते हैं दस प्रतिशत का मतलब गुना होता है। उसके बाद प्रश्न में कहा गया है कि दूसरी संख्या के तो दूसरी संख्या देखिए तो दूसरी संख्या के के का, के मतलब गुना तो यहाँ देखिए दूसरी संख्या के छह पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत के बराबर है तो बराबर दे दिए। देखिए फिर समझ लीजिए, एक संख्या का तो एक संख्या का दस प्रतिशत, दूसरी संख्या के के मतलब गुना वो छह पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत के बराबर है तो बराबर। देखिए तो प्रतिशत से प्रतिशत कट गया। अब यहाँ बचा एक गुना दस, और यहाँ देखिए तो दूसरी है तो दूसरी संख्या देखिए तो छतरी का अठारह अठारह दो बीस बीस बटा तीन। देखिए तो ये बराबर है, बराबर में ऊपर से ऊपर नीचे से नीचे कट जाएगा। देखिए तो दस दूनी बीस हो जाएगा। देखिए तो यहाँ पहली संख्या, इधर दूसरी संख्या गुना में है, इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा। और यहाँ देखिए तो ऊपर दो बचा हुआ है, नीचे तीन बचा हुआ है। इधर कोई संख्या नहीं है तो एक एक इधर गुना में है, उधर भाग में जाएगा तो कोई परिवर्तन नहीं होगा। और इसी को अनुपात में हम लोग लिखते हैं तो देखिए तो जैसे एक बटा का मतलब अनुपात, दूसरी संख्या देखिए तो एक का मान पहली संख्या का मान दो हो गया अनुपात में और दूसरी संख्या का अनुपात में तीन मान हो गया। ऐसे भी समझिए दो को लिख दिया, बटा मतलब अनुपात तीन तो तीन। अभी दोनों का अगर योग करते हैं अनुपात में तो अनुपात में योग करेंगे तो पांच होता है और रियल मान दिया हुआ है दोनों को जोड़ते हैं या योगफल तो चार हजार होता है। अगर एक अनुपात का मान निकालते हैं तो देखिए तो चार हजार अब बट्टा पांच, पांच से अगर चार हजार में भाग देंगे तो आठ सौ आ जाएगा। एक अनुपात का मान आठ सौ, तो प्रश्न में कहा गया है तो संख्याओं का अंतरफल होगा दो संख्या, देखिए तो जैसे यहाँ दो है यहाँ तीन है, ये दोनों का अगर अंतर निकालेंगे अंतरफल, अंतरफल तो तीन में से दो घटा दीजिए तो एक आएगा, यानी एक अनुपात का मान आठ सौ, तो यहाँ भी तीन में से दो घटाते हैं तो एक, तो एक अनुपात का मान आठ सौ हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो एक कर्मचारी के वेतन में 30 प्रतिशत की वृद्धि की गई, जिससे उसका वेतन नौ सौ रुपया हो गया। बढ़ोतरी होने से पहले उसका वेतन क्या था? तो सबसे पहले देखिए तो मान लेते हैं, माना कि माना कि पुराना वेतन, माना कि पुराना वेतन सौ प्रतिशत, ऐसे भी कोई भी चीज अपने आप में सौ प्रतिशत, तो यहाँ पुराना वेतन जितना भी मिलता होगा मानिए कि सौ प्रतिशत था, तो सौ प्रतिशत और इसी में तीस प्रतिशत की वृद्धि हो गई तो इसी में बढ़ा होगा। देखिए तो पुराना वेतन सौ प्रतिशत है और तीस प्रतिशत की वृद्धि हुई, वृद्धि यानी बढ़ा है तो प्लस तीस प्रतिशत यानी कि सौ प्रतिशत और तीस प्रतिशत को जोड़ते हैं तो एक सौ तीस प्रतिशत हो जाएगा। तो देखिए तो प्रश्न में कहा गया है जिससे उसका वेतन रुपया में भी बढ़ गया नौ सौ दस, यानी कि एक सौ तीस प्रतिशत, प्रतिशत में एक सौ तीस प्रतिशत, लेकिन रुपया में अब जो है नौ सौ दस हो गया है। तो अगर एक प्रतिशत का मान निकालते हैं तो देखिए तो एक प्रतिशत का मान निकालेंगे तो नौ सौ दस और ये जो है 130 गुना में तो बराबर की साइड आएगा तो भाग में। देखिए तो जीरो से जीरो कट गया और तेरह को सात बार पढ़ते हैं तो इक्यानवे, यानी एक प्रतिशत का मान जो है सात हो गया। तो प्रश्न में कहा गया है बढ़ोतरी होने से पहले उसका वेतन क्या था, यानी पुराना वेतन, बढ़ोतरी होने से पहले उसका वेतन सौ प्रतिशत था। तो सौ प्रतिशत के मान निकालना है तो देखिए तो सौ और एक प्रतिशत का मान सात, तो सौ प्रतिशत की निकालेंगे तो सौ गुना सात, डेट is सौ पर सौ गुना सात करेंगे तो सात सौ, तो सौ प्रतिशत का मान जो है सात सौ हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ में कमेंट भी कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।